इस वीडियो में हम आपको S P three D two hybridization बताने वाले हैं। इसके पहले हमने आपको hybridization में S P, S P two, S P three और S P three D two और बहुत सारे एग्जाम्पल उसके साथ हमने आपको एक्सप्लेन किया था। हम यहाँ S P three D two hybridization पढ़ेंगे। यहाँ हम आपको S F six, S F six molecule का स्ट्रक्चर बनाना सिखाएंगे कि आप किसी भी मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर कैसे बनाएंगे। तो देखिए क्या होता है S P three D two hybridization. देखिए यहाँ पर एक एस आर्बिटल है और तीन पी आर्बिटल और दो डी आर्बिटल। वही हमने यहाँ पर इसकी डिफिनीशन में लिखा है कि when one S orbital and three P orbital and, and, and two D orbital of different energy combine to form six S P three D two hybrid orbital of same energy. This phenomena is known as S P three D two hybridization. माने जब एक एस आर्बिटल और तीन पी आर्बिटल और two D orbital of different energy के, आप जानते हैं कि एस पी एस पी और डी आर्बिटल की एनर्जी डिफरेंट होती है और यह आपस में कंबाइन होते हैं to form six S P three D hybrid S P three D two hybrid orbital और यह कंबाइन होकर S P three D, S P three D two hybrid orbital बनाते हैं आप सेम एनर्जी, और उन six S P three D two hybrid orbital की एनर्जी सेम होती है। This phenomena is known as S P three D two hybridization और यह प्रक्रिया S P three D two hybridization कहलाती है। देखिए कैसे कंबाइन होते हैं, हम आपको स्ट्रक्चर के साथ इसका एक्सप्लेन कर कर दिखाते हैं कि यह कैसे कंबाइंड होते हैं। देखिए यहाँ पर एक एस आर्बिटल और तीन पी और दो डी आर्बिटल है। देखिए कैसे कंबाइन होते हैं और स्ट्रक्चर या कैसे S P three D T, S P three D two hybrid orbital बनाते हैं। देखिए यहाँ पर एक एस आर्बिटल है तो आप जानते हैं एस आर्बिटल जो है स्फेरिकल होता है, एस आर्बिटल है। और यहाँ पर देखिए तीन पी आर्बिटल हैं तो आप जानते हैं पी आर्बिटल का जो शेप होता है वह डम्बल शेप का होता है, यह आप पहले से ही जानते हैं। यहाँ पर तीन पी आर्बिटल हैं तो हम तीन बार लिखेंगे यहाँ पर प्लस एक पी या तीन, तीन पी आर्बिटल और बनाएंगे। तो यदि हम यहाँ तीन लिख दें तो आप समझ जाएंगे कि तीन पी आर्बिटल। इसी तरह देखिए यहाँ पर डी आर्बिटल है, डी आर्बिटल तो आप जानते हैं कि डी आर्बिटल जो होता है वह डम्बल शेप का होता है, तो आप डम्बल शेप में बनाएंगे कैसे। देखिए डम्बल शेप आपने बन जब स्ट्रक्चर पढ़े होंगे जब आप शेप ऑफ आर्बिटल का, तो वहाँ पर आपको सिखाया गया होगा कि जो होता है यह डबल डम्बल का होता है। आप थोड़ा अच्छा बनाइएगा।
देखिए यह डबल डम्बल का इसका शेप होता है। देखिए यहाँ पर दो, यहाँ पर दो डी ऑर्बिटल हैं तो हम यहाँ पर दो लिख दें तो आपको कोई दिक्कत नहीं। अब इनके देखिए वही हमने लिखा है कि एक यस ऑर्बिटल, तीन पी ऑर्बिटल और दो डी ऑर्बिटल, एक यस ऑर्बिटल, तीन पी ऑर्बिटल और दो डी ऑर्बिटल जब कंबाइंड होते हैं, इनके अंदर hybridization होता है, hybridization होता है, तब यह हमको six S P three D two hybrid orbital बनाते हैं, वो भी सेम एनर्जी के। तो सिक्स हाइब्रिड ऑर्बिटल कैसे बनता है, देखिए हम यहाँ पर बना रहे हैं, यह पहला, दूसरा, तीसरा यह, और इसके ऊपर यह ऐसे, इसका स्ट्रक्चर जो ऐसे हो, ऐसे होता है। ये इन, ये जो है एक को हम एस, इन सभी को S P three D two, इन सभी को हम S P three D two hybrid orbital कहते हैं। इन सभी में आप S P three D two लिख लेंगे और इन सभी S P three D two hybrid orbital की एनर्जी सेम होती है। आप यहाँ पर लिखेंगे कि six S P three D two hybrid orbital, six S P, six S P three D two hybrid orbital, hybrid orbital, hybrid orbital. देखिए सिक्स है कि नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स हाइब्रिड ऑर्बिटल है। तो इसका जो जियोमेट्री हो जाएगा, आप यहाँ पर लिख लीजिए इसकी जो जियोमेट्री होगी, जियोमेट्री मतलब ज्यामिति, ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल। चलिए अब हम इसको आपका जो है एक एग्जाम्पल के साथ बताते हैं। तो इसका सबसे फेमस जो है इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल वह है S F six, S F six molecule. यह इसका सबसे इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल है। इसका शेप कैसे आप बनाएंगे हम आपको यहाँ पर एकदम डिटेल में बताएंगे कि कैसे बनाया जाता है। बस आप हमारे साथ बने रहिए। देखिए सर्वप्रथम हम क्या करेंगे, सर्वप्रथम आपको यह सल्फर है, सल्फर का एटॉमिक नंबर आपको याद होना चाहिए। सल्फर, सल्फर का आप जानते हैं एटॉमिक यानी परमाणु क्रमांक कितना होता है, एटॉमिक नंबर सोलह होता है। सल्फर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको आना चाहिए one S two, two S two, two P six, three S two, three P. कितने इलेक्ट्रॉन हुए, चार दस दो बारह, बारह चार सोलह, सोलह इलेक्ट्रॉन हो गए। देखिए इसके साथ चार फ्लोरीन एटम लगे हुए हैं, चारों फ्लोरीन एटम की सर्जरी करिए। फ्लोरीन, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर जो होता है वह नाइन होता है। इसका electronic configuration one S two, two S two, two P कितने हुए? चार, two P five, two P five. इस टू पी फाइव में देखिए एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। आप जानते हैं कि पी आर्बिटल में छः इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, यहाँ पर केवल पाँच इलेक्ट्रॉन है, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। देखिए पाँच इलेक्ट्रॉन हो गए इसमें, एक ऑर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो इसी तरह यहाँ पर सिक्स, यहाँ पर सिक्स रहेगा, S F six molecule, S F six molecule है। मतलब यहाँ पर छः फ्लोरीन एटम है, तो छः फ्लोरीन एटम है, तो एक फ्लोरीन के पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो छः फ्लोरीन के पास छः अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेंगे। तो आप यहाँ पर लिखेंगे one, one fluorine atom contain, contain one unpaired, one unpaired, contain one unpaired, one unpaired electron. देखिए एक फ्लोरीन है, इसके पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो इसी तरह छः फ्लोरीन एटम है, यानी दस, six, six fluorine atom, six fluorine atom contain, contain six unpaired electron, unpaired electron, E का मतलब इलेक्ट्रॉन। आप समझ गए कि एक फ्लोरीन के पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो छः फ्लोरीन एटम है, तो कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे? छः अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे। यदि इसका देखिए किस यहाँ पर पी आर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो आप जानते हैं पी आर्बिटल को हम कैसे बनाते हैं, इसको पी एक्स, इसको पी वाई, इसको पी जेड, जानते हैं आप। तो आप चाहे जिसको इसको P X, P Y, P Z मान लीजिए, चाहे इसको आप किसी को पी एक्स पी वाई मान सकते हैं। तो हम इसको पी एक्स मान लेते हैं, इसको पी वाई और इसको पी जेड, आप किसी को कुछ भी मान सकते हैं। तो आप जानते हैं कि पी एक्स पी वाई का स्ट्रक्चर कैसे बनता है, यह एक्स एस वाई एस और यह जेड एक्स, या आप किसी को कुछ भी मान सकते हैं, इसको एक्स वाई जेड या इसको जेड वाई एक्स, किसी भी अक्ष को आप कोई भी मान लेते हैं। तो हम जनरली इसको एक्स एच मान लें, एक्स एस इसको वाई और इसको जेड, कोई प्रॉब्लम इसमें। आप जानते हैं पी आर्बिटल जो होता है वह डम्बल शेप का होता है, तो पी आर्बिटल हमने बना दिया, वाई यह वाला हमने यहाँ पर बना दिया, जेड वाला यह, और देखिए पी एक्स वाला पी एक्स हमने इस एक्सिस को एक्स माना है तो पी एक्स वाला आर्बिटल इस पर बन जाएगा। या तो आप अपने प्राइमरी स्तर पर भी सीखे होंगे। अब देखिए यहाँ पर इसमें इस पी जेड वाले में दो इलेक्ट्रॉन है, तो यह जेड एक्सिस यह है, तो आप इसमें दो इलेक्ट्रॉन फिल कर दीजिए। इसको हमने पी वाई माना है तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, तो यह वाई एक्सिस है तो दो इलेक्ट्रॉन इसमें फिल कर दीजिए। हमने इसको पी एक्स माना है तो पी एक्स में एक इलेक्ट्रॉन है तो एक इलेक्ट्रॉन आप इसमें फिल कर दीजिए। आप किसी को कुछ भी मान सकते हैं। यह आपके फ्लोरीन एटम की सर्जरी हो गई। अब चलिए सल्फर पर हम लोग आते हैं।
सल्फर एटम, सल्फर का देखिए हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया तो यहाँ पर हम hybridization में हमने आपको बताया था कि हम वैलेंस शेल को कंसीडर करते हैं। वैलेंस शेल क्या होता है, जो सबसे बाहरी सेल होता है उसे हम वैलेंस शेल कहते हैं, और उस वैलेंस शेल में जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उसे वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो यहाँ पर इसको इस वैलेंस शेल में देखिए, यह वैलेंस शेल तीन, ये तीन थ्री एस टू और थ्री पी वाला यह वैलेंस शेल है। तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन इसमें, और इसमें चार इलेक्ट्रॉन है। तो आप पहले एक एक भरेंगे फिर दोहराएंगे। अब आप अब स्टेप वाइज काम करेंगे कि स्टेप फर्स्ट, स्टेप ए, जो आपका sulphur atom, sulphur atom in G S, G S मतलब ग्राउंड स्टेट। ग्राउंड स्टेट में आपका मॉलिक्यूल ज्यों का त्यों रहेगा। यह एस ऑर्बिटल हमने आपको बताया कि केवल वैलेंस शेल को ही कंसीडर करते हैं। तो आप यहाँ पर थ्री एस और यह थ्री पी, यह थ्री एस थ्री पी, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है तो दो इलेक्ट्रॉन, इसमें आप एक एक, फिर इसमें एक। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हम डी ऑर्बिटल भी, डी ऑर्बिटल का भी यूज करेंगे। तो डी ऑर्बिटल यूज करेंगे तभी तो यहाँ पढ़ रहे हैं S P three D two. अब यहाँ पर डी ऑर्बिटल आ आएगा, डी ऑर्बिटल आ जाएगा क्योंकि थ्री के बाद थ्री पी के बाद थ्री डी ही तो आएगा। तो थ्री डी, थ्री डी में कितने ऑर्बिटल होते हैं, पाँच, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गए, पाँच हो गए। अब जो है इसको सल्फर एटम स्टेप बी में हम करेंगे, sulphur step B, sulphur atom in E S, E S मतलब एक्साइटेड स्टेट। आप यहाँ पर सेकेंड लिखिए, यहाँ पर ब्रैकेट में लिख लीजिए second excited state. Second excited state का मतलब हमने एक्साइटेड स्टेट में आपको बताया था कि एक मॉलिक्यूल यहाँ से एक मॉलिक्यूल जंप कर कर इसमें चला आएगा, लेकिन सेकेंड एक्साइटेड स्टेट में ले जाएंगे तो इसमें का भी एक मॉलिक्यूल जंप कर कर इसमें आ जाएगा। बस वही आपको यहाँ पर लिख देना है। यहाँ पर थ्री एस, इसको थ्री पी, इसमें यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन जंप करके इसमें आ जाएगा तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन है तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, और ये आपका थ्री डी, थ्री डी एक दो तीन चार। देखिए यहाँ से इलेक्ट्रॉन इसमें आया तो एक इलेक्ट्रॉन इसमें, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन इसमें आया तो इसमें। अब देखिए एक एस तीन पी और दो डी, इसी को हम S P three D two hybrid orbital कहते हैं। आप यहाँ लिखेंगे six, six S P three D two hybrid orbital, hybrid orbital.
देखिए हम hybridization पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर कैसे पता चला कि hybridization एक यस आर्बिटल यूज किए हैं तो एक यस हो गया, तीन पी, एक दो तीन, तो एस पी थ्री और दो डी आर्बिटल हैं तो हो गया S P three D two hybrid orbital, और इन सभी की एनर्जी सेम होती है। अब हम क्या करेंगे, स्टेप सी, स्टेप सी में sulphur, sulphur atom in S F six molecule, मतलब अब सल्फर एटम जो है कैसे एस एफ सिक्स मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करता है वह हम आपको डिटेल में बताएंगे। आप इसको ज्यों का त्यों लिखिए यहाँ पर, यह three S three P three P और यह थ्री डी, यह आपका थ्री डी। देखिए इसमें एक एक इलेक्ट्रॉन है, एक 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 इलेक्ट्रॉन आप इसमें फिल कर दीजिए, एक एक इलेक्ट्रॉन है। और देखिए एक इलेक्ट्रॉन यदि और आ जाए तो इसकी पेयरिंग हो जाएगी, तो एक इलेक्ट्रॉन के साथ पेयरिंग हो जाएगी, माने एक एक इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे तो एक किसी के साथ बॉन्ड बना लेगा। तो देखिए एक इलेक्ट्रॉन इसको चाहिए बॉन्ड बनाने के लिए, और हमने आपको फ्लोरीन में देखिए बताया था कि एक इलेक्ट्रॉन इसको भी चाहिए इसको अपना पेयर करने के लिए, मतलब बॉन्ड बनाने के लिए। तो यह जो फ्लोरीन एटम है अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर आएगा, अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर आएगा जो वो अनपेयर्ड वाला है, अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर आएगा फ्लोरीन एटम और इसके साथ शेयरिंग करेगा या सल्फर के साथ शेयरिंग करेगा और एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा और सिग्मा बॉन्ड बना लेगा। इसी तरह जो सिक्स फ्लोरीन एटम है सभी आएंगे, अपना एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर शेयर करेंगे और सिग्मा बॉन्ड बना लेंगे। फिर इसी तरह जितने फ्लोरीन एटम है छः हैं, छः आएंगे यहाँ पर अपना, क्योंकि हमने आपको बताया था कि एक फ्लोरीन एटम के पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो छः फ्लोरीन के पास छः अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर आएंगे सल्फर के साथ शेयरिंग करके एक सिग्मा बॉन्ड बना लेंगे। इसी तरह छः फ्लोरीन एटम आएंगे, एक एक इलेक्ट्रॉन और सभी में अपना जो है शेयर करेंगे और सिग्मा बॉन्ड बना लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः, छः फ्लोरीन आए शेयर किए और सिग्मा बॉन्ड बना लिए। देखिए इसी को कहते हैं S P three D two hybridization, S P three D two hybridization इसी को कहते हैं। देखिए अब आप इसका स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं, बहुत ही इजी है। देखिए आप यहाँ पर एक एस आर्बिटल, तीन पी आर्बिटल और दो डी आर्बिटल, यह हमने आपको कब बताया था, एकदम ऊपर बताया था कि एक एस आर्बिटल, तीन पी आर्बिटल और दो डी आर्बिटल कंबाइंड होते हैं तो ऑक्टाहेड्रल जियोमेट्री मिलती है। देखिए हमने आपको ऊपर बनाया था कि एक एस आर्बिटल और तीन पी आर्बिटल और दो डी आर्बिटल कंबाइंड हो गए तो हमको इस तरह का शेप मिलेगा। तो देखिए वहाँ ये उसी तरह यहाँ पर एक एस, तीन पी और दो डी, दो डी आर्बिटल आए तो कंबाइंड होंगे तो सल्फर का जो स्ट्रक्चर बनेगा, आप इसके बाद लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पर हम बना दे रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने आपको बताया था कि ऑक्टाहेड्रल जियोमेट्री बनेगी। ऑक्टाहेड्रल हमने इस तरह आपको बनाया था जियोमेट्री। यहाँ बीच में आपका सल्फर मॉलिक्यूल है, क्योंकि यह सल्फर के ऑर्बिटल यूज किए जा रहे हैं। सल्फर, अभी फ्लोरीन की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ सल्फर का ऑर्बिटल यूज किए जा रहे हैं। तो सल्फर मॉलिक्यूल का यह स्ट्रक्चर हो गया। अब देखिए सल्फर में सभी जगह एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, एक एस में, पी में और डी में। तो आप सभी में एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कर दीजिए। एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए तो यह क्या होना चाहेंगे, पेयर्ड होना चाहेंगे और पेयर्ड होकर सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे। तो देखिए फ्लोरीन एटम में यहाँ पर एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और यह पी एक्स में, इन दोनों में दो दो इलेक्ट्रॉन है, तो यह किसी के साथ बॉन्ड नहीं बनाएंगे। लेकिन यहाँ यक्स एक्सिस में एक इलेक्ट्रॉन वाला है, तो वही, तो यही वाला पी ऑर्बिटल, केवल यही वाला पी ऑर्बिटल आएगा और इसके साथ, इसके साथ ओवरलैप करेगा। या पी वाला, केवल पी एक्सिस वाला आ रहा है, क्योंकि यह पी वाई जे वाई और जेड में दो दो इलेक्ट्रॉन है, तो यह किसी के साथ बॉन्ड नहीं बनाएंगे। यहाँ पर इसमें एक अनपेयर्ड है तो केवल यही आएगा बॉन्ड बनाने के लिए, और यहाँ पर ओवरलैप करेगा तो एक यस और एक फ्लोरीन का एटम शेयरिंग हुई और यहाँ पर सिग्मा बॉन्ड। इसी तरह सभी फ्लोरीन एटम, क्योंकि छः फ्लोरीन एटम है तो छः, छः का स्ट्रक्चर जो इसी तरह होगा, छः में एक एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो अपना अपना इलेक्ट्रॉन लेकर आएंगे और पेयर हो जाएंगे और सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे। इसी तरह यहाँ पर पेयरिंग होगी सिग्मा बॉन्ड और यहाँ पर पेयरिंग होगी सिग्मा बॉन्ड। इसी तरह यहाँ पर पेयरिंग होगी सिग्मा बॉन्ड। इसी तरह यहाँ पर पेयरिंग होगी सिग्मा बॉन्ड। इसका जो फाइनल स्ट्रक्चर मिलेगा वह हमको क्या मिलेगा, देखिए यहाँ बीच में आपका सल्फर मॉलिक्यूल है, बीच में आपका सल्फर मॉलिक्यूल है, तो एक बॉन्ड इसके ऊपर बना, तो आप एक बॉन्ड आप यहाँ पर लिखिए सल्फर मॉलिक्यूल है, एक बॉन्ड इसके ऊपर बना तो एक फ्लोरीन एटम यहाँ पर, एक बॉन्ड इसके सामने बना तो एक फ्लोरीन एटम यहाँ पर, एक फ्लोरीन एटम यहाँ पर बनाया, तो इसका स्ट्रक्चर यहाँ पर इसी तरह दो यहाँ पर, एक यहाँ एक यहाँ, तो एक यहाँ एक यहाँ, एक, एक ऊपर है तो एक नीचे है तो एक यहाँ, और यह सभी सिग्मा बॉन्ड है, यह सभी सिग्मा बॉन्ड है। यही आपका फाइनल स्ट्रक्चर है फ्लोरीन। देखिए बुक में यहाँ पर ऐसे ऐसे लगाया हुआ है, स्क्वायर में बना दिया है, तो आप भी बना लीजिए। यह इसका फाइनल स्ट्रक्चर है। उम्मीद करता हूँ कि आपको यह SF6 molecule का स्ट्रक्चर बनाना आ गया हो। आप एक से दो बार अभ्यास करिए, आपको एकदम कंप्लीट रूप से आ जाएगा। तो अगली वीडियो में हम आपको I F seven molecule का स्ट्रक्चर बनाना सिखाएंगे। तो फ्रेंड्स यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।